नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में हम देखेंगे एक नई और डिफरेंट TDL. इस TDL की हेल्प से आप वाउचर वाइज प्रिंटिंग सेटअप कर सकते हैं। मतलब यदि आप चाहते हैं कि जो सेल्स का पर्सन है वो एचपी प्रिंटर पर बिल को प्रिंट करे और पीओएस बिल को आप कैनन प्रिंटर पर प्रिंट करना चाहते हैं, लेकिन आप बार-बार tally में प्रिंटर को चेंज नहीं करना चाहते, क्योंकि जब सेल्स बिल प्रिंट करना होगा तो नॉर्मल प्रिंटर पर प्रिंट करना होगा और जब पीओएस बिल प्रिंट करना होगा तो उसके लिए थर्मल प्रिंटर पर प्रिंट करना होगा। तो आप यह बहुत ही आसानी के साथ इस TDL से कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स देखते हैं। तो सबसे पहले हम tally में एक TDL लोड करेंगे। यह देखिए फ्रेंड्स, यह हमारी TDL फाइल है। इसे tally में लोड करने के लिए हम इस फाइल के ऊपर राइट क्लिक करते हैं। अब प्रॉपर्टीज़ में आ जाते हैं। इसके बाद में सिक्योरिटी में जाते हैं और यहाँ से इस ऑब्जेक्ट नेम को इस तरह से सिलेक्ट कर लेते हैं और इसे कंट्रोल सी से कॉपी कर लेते हैं। अब यहाँ पर tally में आ जाते हैं और यहाँ पर हेल्प में TDL एंड एडॉन्स में जाते हैं। अब यहाँ पर मैनेज लोकल TDL में जाते हैं और जो पाथ हमने कॉपी किया था उसे यहाँ पर हम पेस्ट कर देते हैं। तो यह देखिए फ्रेंड्स, tally में यह TDL फाइल लोड हो गई है। अब हम सबसे पहले गेटवे ऑफ tally पर आ जाते हैं। अब हम अल्टर में जाते हैं और इसके बाद वाउचर टाइप में जाते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर आप किसी भी बुक को सिलेक्ट करके उसमें जिस किसी प्रिंटर को आपको सेट करना है उसे आप फिक्स कर सकते हैं। जैसे कि अभी हम सेल्स बुक में जाते हैं और यहाँ पर देखिए कॉन्फ़िगरेशन प्रिंटर, इस ऑप्शन को यस करते हैं। अब यहाँ पर एचपी लेज़र जेट प्रिंटर को सिलेक्ट कर लेते हैं और यहाँ पर नीट मोड को सिलेक्ट कर लेते हैं और अब इस स्क्रीन को इंटर करते हुए एक्सेप्ट कर लेते हैं। अब फ्रेंड्स हम पीओएस बिलिंग में जाते हैं और यहाँ पर भी कॉन्फ़िगरेशन प्रिंटर इस ऑप्शन को यस करते हैं और यहाँ पर हम इस बार कैनन प्रिंटर को सिलेक्ट कर लेते हैं और यहाँ पर नीट मोड को सिलेक्ट कर लेते हैं और अब इस स्क्रीन को इंटर करते हुए एक्सेप्ट कर लेते हैं।
अब क्या होगा फ्रेंड्स, जब हम नॉर्मल सेल्स बिल प्रिंटर पर प्रिंट करेंगे तो एचपी प्रिंटर पर प्रिंट होगा, और जब हम पीओएस बिलिंग करेंगे तो कैनन प्रिंटर पर प्रिंट आएगा। इसे हम प्रैक्टिकल करके देखते हैं। तो इसके लिए हम सेल्स रजिस्टर में आ जाते हैं और किसी भी सेल्स बिल को ओपन कर लेते हैं। अब हम कंट्रोल पी बटन को प्रेस करते हैं। यहाँ पर एचपी लेज़रजेट प्रिंटर पहले से ही सिलेक्ट है। अब इसी तरह से हम बैक आ जाते हैं और अब हम पीओएस बिलिंग में जाते हैं। अब हम फिर से यहाँ पर कंट्रोल पी बटन प्रेस करते हैं तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर कैनन प्रिंटर शो हो रहा है। मतलब यदि आप सेल्स बिल प्रिंट करेंगे तो एचपी प्रिंटर पर प्रिंट आएगा, और इसी के साथ यदि आप पीओएस बिल प्रिंट करेंगे तो कैनन प्रिंटर पर प्रिंट आएगा। आपको बार-बार प्रिंटर चेंज करने की ज़रूरत नहीं रहेगी। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में बस इतना ही। तो फ्रेंड्स, यदि आपको यह TDL बाय करना है तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए नंबर पर हमें कॉल या व्हाट्सअप कर सकते हैं। और यदि फ्रेंड्स आप tally में यूज़र वाइज प्रिंटर को सेट करना चाहते हैं तो इसके लिए इससे पहले वाला वीडियो आप देख सकते हैं, जिसकी लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दी है। यदि आपको यह वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक और जितना ज़्यादा हो सके शेयर करें ताकि सभी को इसकी जानकारी हो सके, और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि जब भी कोई नया वीडियो हम अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। Thanks for watching.